जहें दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं exercise 5.3 class 10 NCRT question number 8 और उसके आगे क्या बोल रहा है question number 8 तो question number 8 कहता है कि उस AP के 51 पदों का योग याद किजिए जिसका दूसरा और तीसरा पद क्रमसह 14 और 18 आपको S51 निकालना बहुत ही आसान है सबसे पहले ध्यान दो S51 कैसे निकाल सकते हैं लोग तो अरे हमको तो यह पता है कि सर SN is equal to होता है N by 2 into 2A plus N minus 1 into D या तो N by 2 into A plus AN यदि A51 पता होगा तो direct निकाल देंगे हला कि नहीं पता है तो मुझे A और D भी पता रहेगा तो उपर वाले formula को apply करके निकाला जा सकता है लेकिन तुम थोड़ा ध्यान दो कि यह A और D निकाले कहां से हम N तो दिया है 51 उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा तो D कैसे निकलेगा तो याद करो मैंने आपको theory में अल्रेडी समझा के रखा हुआ था कि D क्या होता है किसी भी दो consecutive AP का difference तो यहाँ पे क्या D नहीं निकलेगा direct D is equal to A3 minus A2 भी तो होगा अरे D is equal to क्या होता है A2 minus A2 तो कोई भी consecutive को घड़ा दो मतलब 18 minus 14 is equal to 4 अब यदि D निकल गया तो A भी निकलना आसान है कैसे निकलेगा है अरे A2 is equal to क्या होगा तो यह A plus D ही तो होगा यहाँ तुमको पता है कि A2 की value 14 दियो हुई है तो A plus D का value अभी तुरंद 4 निकाले हम तो इस आधार पर क्या सकते हूं यह plus अधर आएगा तो minus का 4 is equal to A तो finally I can say that the value of A is equal to 10 तो A बराबर आगया 10 और D बराबर आगया 4 अब मुझे चाहिए S51 मुझे क्या चाहिए S51 तो मैं direct लिखता हूं ना क्या लिखूंगा कि S N is equal to होता है N by 2 into 2 A plus N minus 1 into D इसी को apply करता हूं लोग क्या apply कर सकता हूं S 51 N के चाहिए कितना डाला 51 यहाँ पर भी डालो 51 by 2 into 2 into A की value कितने लिख लिख लिए 10 ठीक है plus 51 minus 1 into D की value कितनी है 4 यहाँ पर D की value 4 है solve कर देते इसको क्या हो गया 51 by 2 into 10 दूनी 20 plus 51 में से 1 गया तो 50 50 गुना 4 बराबर 200 तो कितना हो गया 152 गुना 220 और जैसे 220 को 2 से काटेंगे 110 बार में कटेगा और इसको गुना कर दो 11 एकम 11 ग्यारा पचे 55 और एक 56 एक 0 को एक 0 तो S51 की value 5610 देखो question number 9 क्या बोल रहा है question number 9 कर रहा है कि किसी AP के 7 पदों का योग 49 है और उसी के 17 पदों का योग 289 है इसके N पदों का योग क्या होगा अरे N पदों का योग के लिए formula क्या apply कर रहे थे N by 2 into 2A plus N minus 1 into D A और D तो निकाल लो N का कोई exact value नहीं है तो N हम जो है वही डाल देंगे लेकिन A और D का तो value चाहिए न इसी को थोड़ा apply करते कैसे apply करेंगे तो ध्यान से देखो अरे S N इसको क्या formula होता है N by 2 into 2A plus N minus 1 into D मैं क्या put कर रहा हूँ? मैं put कर रहा हूँ S 7 S 7 तो N के जगा पे 7 by 2 into 2 into A की value पता नहीं है plus 7 minus 1 into D यही तो होगा हलाकि मुझे पता है कि S 7 की value 49 है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है मैं थोड़ा और काम करता हूँ S 7 की value मैंने 49 डाली है अब तुम ध्यान दोगे दिखेगा यह 7 by 2 into 2A plus 7 में बन गया तो 6D इसकी value है ठीक है अभी तक कोई आपती नहीं है तुम और step को further लिखे जाओगे तुमको दिखेगा कि सर्फ 49 तो है यहां कोई doubt नहीं है लेकिन यह दो भागा में इसको इधर गुना में ला सकते हैं और यह 7 गुना में इसको इधर भागा में ला सकते हैं बराबर क्या बचेगा बचेगा 2A plus 6 का D तुम ध्यान से देखो कड़ जाएगा यह सती सती उन्चा 7 बार में कड़ गया कितना बच रहा है तो यह बच रहा है साथ दुनी 14 बराबर 2A plus 6D पूरे के पूरे equation को आप यदि 2 से भागा दोगे तो यहां आ जाएगा 7 is equal to A plus 3D 2 से 2 कड़ यह दोती अचे और इसे को बढ़े हैं तरीका फिलिख सकते हैं लोग पलटा के लिखेंगे तो A plus 3D is equal to 7 और इसको मैं मानूंगा equation number 1 ठीक है same चीज को apply करूंगा मैं उस वाले से S N वाले से उसके बाद A और D का value मैं निकाले एक उसे करूंगा तो S N फिर से apply करता हूं formula हलाकि मैं direct S 17 रख देता हूं यहाँ पे direct 17 बराबर क्या होगा N by 2 मतलब 17 by 2 into 2A plus N minus 1 मतलब 17 minus 1 into D यहाँ से equation तजार करना है S 17 की value 289 थी is equal to 17 by 2 into 2A plus 16D फटा फट सॉल्व करेंगे इसको मैं लोग 279 यह गुणा में इधार आएगा तो भागा में और 17 भागा में उधार आएगा तो गुणा में is equal to 2A plus 16D तुम ध्यान से देखोगे तो कुछ चीजें तुम को दिख रही होगी क्या दिखोगी कि सर यह 17 नीचे आया 17 से 289 17 बार में कर जाएगा क्योंकि 17 काई तो स्क्वाइर होता है दो सुनेवासी यह होगया 17 दुनी 34 बराबर 2A plus 16D इसको मैं डाइलेट सॉल्व करके लिख दे रहा हूँ 2 से भागा दे दो तो 2 से भागा दोगे तो क्या होगा इसको यहर पल्टा भी दो तो क्या यह A plus 8D बराबर 17 दुनी 34 क्या यह 17 नहीं आएगा और इसको मैं ले जाओंगा equation number 2 इसलिए अब इसको यहीं पे solve कर दे रहा हूँ तुम ध्यान से देखो 2 equation दिख रहे होगे तुमें you can see the 2 equations और यदि equation number 2 में equation number 1 को मैं घटा दू तो मेरा काम भी हो जाएगा मैं यहीं पे लिख रहा हूँ क्या लिख रहा हूँ कि समीकरन 2 में एक घटाने पर on subtracting equation 1 from 2 क्या होगा तो A plus 8D is equal to 17 और equation 1 में है A plus 3D is equal to 7 यही तो है minus कर देता हूँ मैं इसको यह minus, यह minus, यह minus देखो तो A से cancel हो गया 8D में 3D गया तो 5D की value 10 तो इस आधार पर मैं direct लिख सकता हूँ कि D की value आएगी 10 by 5 is equal to 2 अब यदि मेरे पास D का value दो प्राप्त है तो A का value नहीं निकलेगा किसी भी एक equation में डाल दो मैं लिखता हूँ D का मान समीकरन एक में रख देते हैं एक में रखने पर मैं substituting the value of D is equal to 2 in equation number 1 क्या होगा तो equation number A कहता A plus 3D is equal to 7 अरे यही तो है देखो तो तो D की value 2 रखना है मुझे मैंने है 2 रख दिया D की value मैंने 2 रखती direct कर देता हूँ मैं तो therefore आप देख सकते हो की A is equal to कितना होगा यहाँ पर यदि ध्यान से देखेंगे तो यह साथ यह 3 दो नीशे उधर जाएगा तो negative में तो therefore A is equal to कितनी आ गई 4 sorry A is equal to 1 आ गई अब यदि मुझे A भी मिल गया D भी मिल गया तो क्या मैं Sn की value नहीं निकाल सकता हूँ Can't I find out the value of Sn बिलकुल निकाल सकता हूँ कैसे क्योंकि formula तो पता है मुझे कि Sn is equal to होता है n by 2 into 2A plus n minus 1 into d इसी की तो value put करनी है मुझे फटा फट put करता हूँ मैं देखो n तो पता नहीं है तो सर n by 2 ही रह जाएगा ठीक है 2 into A की value 1 plus n minus 1 into d की value कितनी है तो d के value 2 निकली हूँ है ठीक है यहाँ पर मैंने 2 भी put कर दिया अब फटा फट देखो कितना आ गया n by 2 into 2 into 1 is equal to 2 plus 2 into n is equal to 2n minus 2 into 1 is equal to 2 तो तुम ध्यान से देखोगे कि plus का 2 और minus का 2 यहीं पर कट गया बचा क्या तो बचा n by 2 into 2n और फिर से इस 2 से यह वाला 2 कट गया तो final answer आता है आपका n square तो n as n की value क्या होगी आपका n square and it is your answer देखो question number 10 का जो 1 है बढ़ा आसान सा सवाल है खुद a p बना और खुद solve कर लो तुमको क्या बुला बुला a1, a2, a3 ऐसे करके एक a p बनेगा a n तक बनेगा जिसमे a n की value दी हुई है 3 plus 4n अरे बाबू यदि हम लोग a n में n का value 1 रखेंगे, 2 रखेंगे, 3 रखेंगे यहाँ पर रखते चला जाएंगे तो a1, a2, a3 इस तरह मिलते चला जाएगा तो सबसे पहले तो मेरा काम है कि a p बनाना मैं पहले a p बना हूँगा और उसके बाद solve कर दूँगा s15 की value तो सबसे पहले a p बनाने के लिए a1 चाहिए a1 क्या होगा, तो main formula दिया a n is equal to 3 plus 4n जहाँ पे आप n की value substitute कर सकते हो तो सबसे पहले solution जो मैं कर रहा हूँ मैं a1 रखता हूँ a1 तो क्या होगा यह 3 plus 4 into 1 is equal to 3 plus 4 is equal to 7 फिर मैं a2 निकालता हूँ क्या होगा 3 plus 4 into 2 is equal to 3 plus 8 is equal to 11 फिर मैं a3 निकालता हूँ a3 is equal to 3 plus 4 into 3 is equal to 3 plus 4 ती अब 12 बंदर आ गया दिख रहा है तो यहां से कहीं न कहीं आप देख सकते हो कि सबसे एक a p 1 के तयार हूँ एक ऐसा a p 1 बना जिसका first term 7, second element, third 15 और ऐसे करके चलता चला जाएगा हर बार तुम देखोगे तो 4 बढ़ रहा है 7,4,11,4,15,8,4,19,4,20 ऐसे बढ़ता चला जाएगा तो मैंने यदि 3 step भी निकाल लिया तो enough है मेरे लिए वो मुझे s15 चाहिए पेड़े में तो नहीं मिलेगा अबू s15 चाहिए तो कही ना कही मुझे a चाहिए d चाहिए तो पहले तो a देख लो a की वैल्यू कितनी होगी बोले सर 7 d की वैल्यू कितनी होगी a2-7,11-7 मतलब 4 आगया यदि आपको s15 चाहिए तो n तो दिया हुआ है कि सर n 15 टर्म हमको निकालना है मुझे s15 चाहिए, मुझे क्या साहिए, I just want s15, कहां से मिलेगा तो मैं एक काम करता हूँ sn is equal to क्या होता है n by 2 into 2a plus n minus 1 into d apply करो, क्या होगा s15 is equal to 15 by 2 into 2 into a की वैल्यू कितनी है 7 यह 7 डाल दिया plus 15 minus 1 into d की वैल्यू 4 दियो हुई थी यहां पर solve करो उसको फटा फट यह गया, 15 by 2 गुना, ध्यान से देखो 7 डुनी 14 plus अरे 15 में गया 14 और 14 चोक 56 ठीक है, तो बराबर कितना होता है 15 by 2 गुना, 70 जोड़ेंगे तो, 56 और 14, 70 यह 2 से 35 बार में कर जाएगा ठीक है, गुना कर दो 15 पचे, 75 हाथ में 7 15 तिया, 45 और 7 52, तो the answer will be 525 देखो, question number 1 जो आपने बताया, 10 का 1 बनाया, same है question number second भी क्या बोल दिया, an का value change कर दिया अरे तो हमको बल थोड़ी न लगेगा मैं उसी तरह से आगे लेके चला जाऊंगा a1, a2, a3 का value निकालता हूं सस्ते में निप्टा दूँगा इसको देखो, a1, red पर नहीं यूज़ करता हूं कस्ट होगा a1 is equal to क्या होगा मुले सर, 9 minus 5 into 1 is equal to 9 minus 5 is equal to 4 हो गया, ठीक है a2 की value क्या होगी 9 minus 5 into 2 is equal to 9 minus का 10 is equal to minus का 1 ठीक है a3 की value क्या होगी 9 minus 5 into 3 is equal to 9 minus 15 is equal to minus का 6 और यह so on ऐसे चलता चलाएगा a1 अधी नया बनाए तो क्या बनेगा तो a1 बनेगा 4 minus का 1 minus का 6 minus का 11 ऐसे देख रहो कितना घट रहा है अब देख रहो ना 4 से 1 आ गया minus का 5 घट गया फिर minus का 5 घट गया ऐसे तो चलता है जला जाएगा तो फटा फट निकालते हैं a की value बोले सरफ 4 d की value a2 minus a1 minus 1 minus 4 मतलब minus का 5 15 पदों का योग्याद का नयत n बराबर तो 15 है ही मुझे s15 चाहिए I just want s15 पहले formula तो लिख लो sn is equal to क्या होता है n by 2 into 2a plus n minus 1 into d अब इसी को ले करके हम लोग solve कर देंगे क्या होगा यहाँ पे देखो सस्ते में s15 is equal to 15 by 2 into 2 into a की value कितनी है बोले सर 4 है बोले ठीक है plus 15 minus 1 n की value 15 बैठा दी मैंने और d की value minus की 5 है कितनी minus की 5 ठीक है कोई दिकर नहीं इसको भी निप्टा देंगे हम लोग कितना हो गया यह 15 by 2 into देखो तो 4 दूनी 8 plus वेट करो वेट करो अभी वेट कर लो बोले सर 15 हमें एग गया 14 लेकिन 14 plus का आएगा और 14 बचे 70 लेकिन 5 तो मैनस में है तो यहाँ पर बजाएगा मैनस का ना 70 रहना ही होगा 15 में एग गया 14 गुना मैनस 5 बरावर मैनस का 70 अब तुम ध्यान से देखो गे तो यह हो गया 15 बटा दो गुना 70 में से 8 गया 70 में से 8 गया मैनस का बार 62 बचेगा है मैनस गटा रहे है वापर तो मैनस का 62 इसको भी काट दो क्या यह 31 बार में नहीं कटेगा बिल्कुल गटेगा तो फाइनल आंसर कितनी आगी 15 इंटू माइनस का 31 गुना करो 15 एकम 15 15 तिया 45 और 1 46 लेकिन नेगेटिव आंसर होगा 4 6 5